जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS News के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार भारत वेस्टइंडीज के बीच तीसरे T20 मुकाबले के 19वें ओवर में Rohit Sharma ने आखिरकार harshal patel से आकर ऐसा क्या कहा कि harshal patel ने भारत को इसी ओवर में जिता दिया। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी harshal patel को एक बेहतरीन गेंदबाज मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और वेस्टइंडीज के बीच में रोमांचक तीन मैचों की T20 श्रृंखला खत्म हो चुकी है और भारतीय टीम ने इस T20 सीरीज को तीन शून्य से अपने नाम कर लिया है। तो वहीं हम आपको बताएं कि तीसरा T20 बेहद ही रोमांचक रहा, बिल्कुल ही दूसरे T20 मुकाबले की तरह। दरअसल यहाँ भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन कर कर दिखाया और टीम ने इस मुकाबले को भी सत्रह रनों से जीत लिया। और हम आपको बताएं कि इस मैच में पहले वेस्टइंडीज टीम के कप्तान KieronPollard ने टॉस जीता और टॉस जीतने के साथ ही उन्होंने भारतीय टीम को बल्लेबाजी के लिए बुलाया और भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पांच ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ चौरासी रन बनाए और लक्ष्य दिया एक सौ पिचासी रनों का। हालांकि वेस्टइंडीज के लिए एक सौ पिचासी रन बनाना इतना बड़ा कोई टारगेट था नहीं, लेकिन भारतीय टीम की गेंदबाजी के आगे वेस्टइंडीज टीम का एक भी बल्लेबाज चल ना सका। दरअसल यहाँ वेस्टइंडीज की टीम जब मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए आई थी तो यहाँ पर वेस्टइंडीज की टीम के एक के बाद एक विकेट भारतीय टीम के गेंदबाजों ने चटकाए। हालांकि आज के इस मुकाबले में एक गेंदबाज भारतीय टीम का कम भी था और इसके बावजूद भी भारत ने इस मुकाबले में वेस्टइंडीज की टीम को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया और अपनी गलतियों को ना सुधारते हुए भी वेस्टइंडीज की टीम आज भी इस मुकाबले को हार गई। तो वहीं आज के इस मैच में वेस्टइंडीज की तरफ से बस मात्र निकोलस पूरन ही एक ऐसे बल्लेबाज थे जिन्होंने सैंतालीस गेंदों में इकसठ रनों की पारी खेली। हालांकि उनको shardul ठाकुर ने ईशान किशन के हाथों कैच आउट करवाया। तो वहीं इस मुकाबले में सबका ध्यान आकर्षित किया shardul ठाकुर ने, क्योंकि shardul ठाकुर ने जिस तरह से shardul ठाकुर और harshal patel ने इस मुकाबले का उन्नीसवां और बीसवां ओवर डाला वो काबिले तारीफ है, क्योंकि उन्नीसवां ओवर शुरू हुआ था तो उस दौरान वेस्टइंडीज की टीम को जीतने के लिए बस मात्र बारह गेंदों में इकतीस रनों की जरूरत थी। और जब harshal patel गेंदबाजी के लिए उन्नीसवें ओवर में आए तो उन्नीसवें ओवर की पहली ही गेंद पर रोमारियो शेफर्ड ने लेग बाय के दो रन चुरा लिए और इसी के साथ rohit sharma काफी ज्यादा भड़कते हुए दिखाई दिए और वो तुरंत harshal patel के पास पहुंचे और उनको स्ट्रेटेजी बताई कि अगली गेंद उन्हें किस तरह से डालनी है। और harshal patel ने उनकी बातों पर ध्यान दिया और उन्होंने रोमारियो शेफर्ड को दूसरी गेंद स्लोअर गेंद डाली और इससे उनको फायदा भी मिला। बस एक ही रन इस दौरान बना। तो वहीं तीसरी गेंद harshal patel ने फिर से स्लोअर डाली, वो भी आउटसाइड ऑफ, और इसी के साथ इस पर फेबियन एलन कोई शॉट खेलने में नाकामयाब। तो वहीं चौथी बॉल harshal patel ने गुड लेंथ पर डाली, जिससे कि harshal patel ने यहाँ पर कोई भी रन लीकेज नहीं की। और फिर पांचवी गेंद पर harshal patel को विकेट मिला, वो भी रोमारियो शेफर्ड का, जो कि इक्कीस गेंदों में उनतीस रन बनाकर आउट हुए। और इसी के साथ भारत ने इस मुकाबले में harshal patel के उन्नीसवें ओवर में बेहतरीन गेंदबाजी के बलबूते पर इस मुकाबले को जीता। और अब harshal patel ने बड़ा बयान देते हुए बताया कि उन्नीसवें ओवर में rohit sharma ने क्या उनसे बात कही। जी हाँ, यहाँ पर harshal patel कहते हैं कि उन्नीसवां ओवर जब मैं करवाने के लिए आया था तो Rohit भाई ने मुझे बताया कि मैं अपनी मजबूत कड़ी का इस्तेमाल करूं। अगर मैं स्लोअर गेंद डालने में कामयाब हो पाता हूं तो मेरे को स्लोअर ही गेंद डालने का प्रयास करना है। हालांकि मैंने उनकी बात नहीं मानी और पहली ही गेंद फास्ट डाल दी, जिसके चलते वहां दो रन लुट गए। और उसके बाद Rohit भाई मेरे ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा हुए, लेकिन मैंने हार नहीं मानी। मैंने ठान लिया कि अब मैं Rohit भाई की बात मानूंगा और सभी गेंदें स्लोअर डालूंगा और ऐसा ही मैंने किया, जिससे हमारी टीम को फायदा भी मिला। हालांकि 19वां ओवर पारी का सबसे महत्वपूर्ण ओवर होता है और अगर इस ओवर में सामने वाली टीम ज्यादा रन बना डालती है तो मैच का पासा पलट जाता है और ऐसा मुझे होने नहीं देना था। Rohit भाई ने मेरे पर भरोसा जताया, मैं उनके भरोसे पर खरा उतरा, मुझे काफी ज्यादा खुशी है और टीम इंडिया जिस तरह से जीते उसी में हम सबकी खुशी होती है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर harshal patel ने काफी बेहतरीन बयान दिया। बाकी अब आपकी क्या राय harshal patel के इस बयान के बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।